Hello everyone, welcome back to the channel. In this video, we'll be discussing a new topic and this is India's policy on Rohingyas. हाल फ़िलहाल में Rohingyas इंडिया की पॉलिटिक्स में एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा है। क्या मुद्दा रहा है, इंडिया की पॉलिसी क्या रही है Rohingya जो शरणार्थी आए हैं उनके ऊपर? तो हम इस वीडियो में उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। हम इसमें एक न्यूट्रल अप्रोच अपनाने वाले हैं, दोनों साइड्स दिखाएंगे। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे इंडिया की पॉलिसी क्या है। आखिर इंडिया ने क्या किया है? Rohingyas are illegal foreigners. आज के समय में इंडियन गवर्नमेंट ये मानती है Rohingyas इलीगल फॉरेनर्स हैं और इन्हें इनके देश भेज देना चाहिए। ये इंडियन गवर्नमेंट अप्रोच अपना रही है। ये हाल फिलहाल में न्यूज़ में क्यों रहा है? क्योंकि हरदीप सिंह पुरी, यूनियन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी, उन्होंने ट्वीट किया था, उन्होंने कहा था कि Rohingya शरणार्थियों को दिल्ली के अंदर फ्लैट्स दिए जाएंगे। उसके कुछ समय बाद होम मिनिस्ट्री ने क्लियर किया कि ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं रखा गया है, Rohingya शरणार्थियों को वापस उनके देश भेजा जाएगा। तो क्या कारण है, इतने डिफरेंसेस क्यों आए दोनों के बीच में, ऐसा क्यों अलग-अलग ट्वीट्स आए, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। कहाँ पर गवर्नमेंट की ये जो अप्रोच है, Rohingyas are illegal foreigners, ये अप्रोच कहाँ तक सही है, कहाँ तक हमें उनकी मदद करनी चाहिए, इंडिया को क्या स्टैंड लेना चाहिए म्यांमार की इंटरनल पॉलिटिक्स के अंदर, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसके ऊपर क्या व्यू पॉइंट देखा जा रहा है, इसे हम दो तरीके से समझेंगे। सबसे पहले इंडियन गवर्नमेंट की हम पॉलिसी देखते हैं। इंडिया ने कभी भी United Nation refugee convention sign नहीं किया। आज तक हमने यूनाइटेड नेशन रेफ्यूजी कन्वेंशन को साइन नहीं किया है। उसके बावजूद हमारी जो अप्रोच है refugees के प्रति वो बहुत ही ह्यूमेन है, बहुत ही मानवीय है और एथिकल है, बिल्कुल सही है। तो मेजर यही कहना है, हमने कभी भी वो साइन नहीं किया, उसके बावजूद हमारी अप्रोच ह्यूमेन एंड एथिकल है, क्योंकि हमें हमारी ट्रेडिशंस यही सिखाती हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर हम इसे पॉलिटिक्स से जोड़कर देखें, Rohingyas को हमने इतने साल अपने देश में रखा है, कारण यही है हमारी अप्रोच ह्यूमेन है, एथिकल है। लेकिन इसके साथ ही एक पॉलिटिक्स का मुद्दा भी इसमें जुड़ जाता है कि क्यों अब इनके वापस इनको इनके देश भेजने की बातें हो रही हैं। बीजेपी गवर्नमेंट इस समय रूलिंग पार्टी है। ये गवर्नमेंट एक हिंदू इंक्लाइनेशन रखती है, ये एक हिंदू पूरी तरीके से हिंदू जो रिलीजन है उसकी तरफ इंक्लाइंड है।
जो रोहिंग्याज हैं वो मुस्लिम्स हैं। यहीं पर आपको डिफरेंसेस देखने को मिल सकते हैं। रोहिंग्याज मुस्लिम्स हैं। उसके अलावा गवर्नमेंट ये कह, ये कहती है, गवर्नमेंट ये क्लेम करती है कि रोहिंग्याज को इनके देश वापस ज़रूर भेजना चाहिए because they are snatching jobs from Indians. ये जस्टिफाई करती है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट ये कहकर खुद को जस्टिफाई करने की कोशिश करती है कि इन्हें इनके देश ज़रूर भेजना चाहिए क्योंकि they are snatching jobs from Indians. साथ ही they are a security threat for the country. ये मुस्लिम्स हैं, मुस्लिम्स जो हमारे पाकिस्तान है इससे इन्हें जोड़कर देखा जाता है। तो ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है इन्हें सिक्योरिटी थ्रेट की तरह देखती है। Government shows no sympathy. Government कोई सिंपैथी नहीं इस मुद्दे पर दिखाती। Government shows no sympathy on the fact that they have suffered mistreatment. इस समय पूरी पार्टी पॉलिटिक्स है, कोई भी सिंपैथी इन्हें रिलीजन से जोड़कर देखा जाता है। इंडिया के अंदर रोहिंग्यास को रिलीजन से जोड़कर देखा जा रहा है, ना कि इस फैक्ट से कि इन लोगों ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है और अब एक समय है इन्हें एक सिविलाइज लाइफ देने का, एक समय है इनके साथ खड़े होने का, क्योंकि ये जिस देश से आते हैं वहाँ पर इन्हें गोलियाँ मारी जाती हैं, इनकी जो आर्मी है ज़बरदस्ती इन्हें, इसीलिए इन्हें इतनी दूर भाग कर आना पड़ता है। तो कोई सिंपैथी दिखाने के बजाय गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा मिसट्रीटमेंट या गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कह देना कि we have to deport them back to Myanmar, ये सही नहीं है। और कहाँ तक सही है कहाँ तक गलत है हम आगे देखेंगे। एक तरफ हमने गवर्नमेंट की एक नेगेटिव साइड दिखाई है कि गवर्नमेंट की अप्रोच गलत है, यहाँ ये एक नेगेटिव साइड हमने देख ली। गवर्नमेंट हिंदू इंक्लाइनेशन रखती है, मुस्लिम समझकर इनके साथ अन्याय हो रहा है, इन्हें वापस भेजने की बातें हो रही है। अब हम पॉजिटिव साइड देखते हैं। इंडिया के अंदर लगभग लगभग चालीस हज़ार Rohingya refugees हैं। पाकिस्तान एक मुस्लिम देश है, सऊदी अरेबिया एक मुस्लिम देश है, मलेशिया एक मुस्लिम देश है। ये तीनों मुस्लिम देश, इनके अंदर लाखों लाखों refugees हैं। हमारे यहाँ तो चालीस हज़ार ही हैं, वहाँ पर लाखों लाखों हैं। यहाँ तक कि सऊदी अरेबिया के जो किंग हैं, किंग फैज़ल, उन्होंने 1973 में डिक्लेयर कर दिया था कि रोहिंग्याज के साथ भी इक्वल ट्रीटमेंट होगा। लेकिन सबसे बड़ी जो बात है, these are mere promises, ये सिर्फ प्रोमिसेस हैं, कभी भी ये प्रैक्टिस में नहीं लाई गई। इन तीनों देशों द्वारा ऐसी कोई भी प्रैक्टिस, ये सबसे बड़े मुस्लिम्स के एक रक्षक की तरह बनते हैं, लेकिन इनकी तरफ से कभी भी ऐसी प्रोमिसेस को इन प्रैक्टिकल लाने की कोशिश नहीं की गई। तो सिर्फ इंडिया को एक्यूज़ करना कि इंडिया वापस भेज रहा है या इंडिया उन्हें इक्वल स्टेटस नहीं दे रहा है, ये अनफेयर होगा। हम दूसरी साइड देख रहे हैं, ये अनफेयर होगा। क्यों अनफेयर होगा? इंडिया के पास खुद की एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है और ये रिसोर्सेज फिर भी स्कार्स रहने, पॉपुलेशन चाहे कितनी ही बढ़े रिसोर्सेज उतने ही रहेंगे। तो रिसोर्सेज स्कार्स हैं, पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है। तो Rohingyas का एक्सेस इंडिया में रहना हमारे लिए बर्डन की तरह है। तो हमने पॉजिटिव साइड देखी थी अभी ये इंडिया के पक्ष में कि इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट की अप्रोच ये सही है। उससे पहले हमने नेगेटिव देखी, तो दोनों साइड हमने एक तरीके से न्यूट्रल रहने की यहाँ कोशिश की है। इंडिया, यहाँ पर भी हम इंडिया की एक वो दिखाएँगे, इंडिया का मेजर कंसर्न कि यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट सही है, क्योंकि इंडिया के ऊपर बहुत सारे इस्लामिक टेरर हो चुके हैं। We have been impacted by several international Islamist terror और हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज कंसर्न रहती हैं, उनके कंसर्न्स भी बिल्कुल जायज़ हैं, हम उन्हें गलत नहीं ठहरा सकते हैं। तो यही कारण है कि इंडियन गवर्नमेंट ने अप्रोच अपनाई। अब आगे देखें तो दूसरी तरफ देखा जाए तो अतिथि देवो भव, this is our tradition, ये हमारी ट्रेडिशन रही है। जो भी हमारे देश में आता है हम उन्हें रेफ्यूज देते हैं और अब समय we have to provide them a civilized life, उन्हें एक सिविलाइज लाइफ देनी होगी। उन्होंने सदियों सदियों तक they have been suffering at the hands of all this, वो refugees की तरह रह रहे हैं, उनके देश में उनकी आर्मी उन्हें गोली मारती है, तो इसीलिए इधर उधर के देशों में भागते हैं, रेफ्यूज मांगते हैं। जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था पिछले दिनों, C A N R C, वो पूरी तरीके से लोगों से डिस्क्रिमिनेट करता है on the basis of sorry religion. Religion के आधार पर लोगों के साथ वो डिस्क्रिमिनेट करता है। So this is time to see Rohingyas in a different way. हमें Rohingyas को अब समय है मुस्लिम्स की तरह नहीं देखना है, हमें Rohingyas को will have to see them on the basis of their sufferings, what they have suffered, now they deserve a better life. हमें इस तरीके से देखना है। तो क्या इंडिया म्यांमार के इस इशू में इंटरवीन करेगा? मेजर बात यह है, ये म्यांमार का इंटरनल इशू है। वहाँ की जो, वहाँ एथनिक जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बहुत ज़्यादा है। जो बर्मीज़ लोग हैं वो Rohingyas को अपने कंट्री में नहीं चाहते, सेम इज़ विद आर्मी. तो क्या इंडिया वहाँ पर इंटरवीन करना इंडिया के लिए क्या जायज़ है, हम इसके बारे में देखें तो इंडिया के खुद के सिक्योरिटी इंटरेस्ट हैं। हम एक बहुत लंबा बॉर्डर शेयर करते हैं म्यांमार से, हम इस रीजन के अंदर ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। ऐसे कहा जाता है इंटरनल पॉलिटिक, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर कि कोई भी परमानेंट फ्रेंड या एनिमी नहीं होता है। जहाँ पर आपका फ़ायदा दिखे वहाँ आपके फ्रेंड्स बन जाते हैं और जहाँ नुकसान वहाँ दुश्मन। सो, इसीलिए हमारे लिए मेजर कंसर्न इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर मोरली बिल्कुल नहीं सोचा जाता, वहाँ पर नेशनल इंटरेस्ट सबसे पहले आता है। मोरली सोचने बैठे तो नेशनल इंटरेस्ट खो देंगे और नेशनल इंटरेस्ट की तरफ ध्यान देंगे तो मोरली, तो दोनों चीज़ें एक साथ नहीं आ सकती, बहुत कम ऐसे चांसेस होंगे जब दोनों चीज़ें साथ आएंगी। तो इसीलिए हमारे लिए हमारा नेशनल इंटरेस्ट पहले है, मॉरली सोचना बाद में। तो वहाँ के जो बर्मीज़ लोग हैं, बर्मन कम्युनिटी है, वो इन लोगों के साथ सदियों से ट्रेडिशनली डिस्क्रिमिनेट करती आ रही है। ये डिस्क्रिमिनेशन कहाँ तक जाता है, तो अब क्या आगे का, क्या आगे हो सकता है? तो अब आगे यही है कि जो लोग अब तक इन्हें सपोर्ट करते आ रहे थे, they should take the lead. हमें क्यों फंसना, बिकॉज हमारा कुछ स्टेक पे नहीं है यहाँ पर। सो हमें बीच में इंटरवीन नहीं करना चाहिए। जो कंट्रीज़ ये क्लेम करती हैं कि वो इन, इनके साथ खड़े होने का क्लेम करती है, उन्हें ही लीड लेनी चाहिए। दूसरा, क्या हमें रेफ्यूजी लॉ अपना खुद का एक रेफ्यूजी लॉ बनाना चाहिए? हमने आज तक यूनाइटेड नेशन जो रेफ्यूजी कन्वेंशन है उसको साइन नहीं किया, तो क्या इंडिया के पास खुद का एक रेफ्यूजी लॉ होना चाहिए? तो बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि ह्यूमन हिस्ट्री में माइग्रेशंस होते रहते हैं। माइग्रेशन बहुत कॉमन है ह्यूमन हिस्ट्री के अंदर, बहुत सारे हुए। पार्टीशन के समय कितना बड़ा माइग्रेशन हुआ, और माइग्रेशन बहुत चैलेंजिंग होता है, कभी भी इजी नहीं होता माइग्रेशन, बहुत चैलेंजिंग होता है। और अब ये फंडामेंटल बन चुका है, माइग्रेशन तो होगा ही होगा, हम चाहे कितने ही डेवलप्ड बन जाएं, लेकिन माइग्रेशन इज़ फंडामेंटल। तो क्या किया जा सकता है? इसे पूरी तरीके से ख़त्म नहीं किया जा सकता, बस इतना किया जा सकता है कि हम इसकी जो इंटेंसिटी है या इसको जो थोड़ा ईजियर बना सकते हैं, इसकी इंटेंसिटी को टफ के बजाय थोड़ा इजी कर सकते हैं। और वो कैसे होगा? जब हमारे पास लॉज होंगे। लोगों, लोग जब माइग्रेट करेंगे तो लॉज बनाइए कि हर देश कम से कम refugees को इतना ये सब एमिनिटीज़, सिविक एमिनिटीज़ और बेसिक चीज़ें ज़रूर प्रोवाइड करवाएं ताकि वो एक डिग्निफाइड लाइफ जी सकें। लेकिन यहाँ पर एक बट आ जाता है, और बट ये है कि इंडिया की जो पॉलिटिक्स है वो कभी भी एक लॉ को अलाउ नहीं करेगी। इंडिया में पार्टी पॉलिटिक्स इतनी ज़्यादा है कि there are very rare chances India में कोई रेफ्यूजी लॉ आ सकता है। तो बेसिकली यही हमने डिस्कस किया इस वीडियो के अंदर। एक अप्रोच देखी कि क्या अप्रोच इंडिया अपना सकता है, क्या अप्रोच इंडिया ने अपनाई। ये जो ROHINGYA का मुद्दा है, ROHINGYA शरणार्थियों के ऊपर, सो इसमें हमने बिल्कुल न्यूट्रल रहने की एक कोशिश की। न्यूट्रल हमने अगर इंडियन गवर्नमेंट का positive aspect, sorry negative aspect देखा तो एक पॉजिटिव भी कि इंडियन गवर्नमेंट ने जो स्टैंड लिया है वो कहाँ सही है और कहाँ गलत है। उसके बाद क्या किया जा सकता है, क्या व्यू पॉइंट है और क्या होना चाहिए। So this was all about it. Thank you, thank you for watching the video.